नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की मैं ईश्वर से कामना करता हूं। सबसे पहले आप लोगों को गणतंत्र दिवस की बधाई, संपूर्ण देशवासियों समेत आप सबों को, संपूर्ण परिवार को। देश है तो हम सब हैं, राष्ट्र है तो हम सब हैं। इसी के साथ मैं आप लोगों से आज चर्चा करना चाहूँगा उन नौ stocks की। आठ stocks पे बात करूंगा, आगे उनमें क्या स्ट्रेटजी अपनाई जानी चाहिए और किस तरह से उनको ट्रेड करना चाहिए। सबसे पहले मैं आपको अपने एक स्टॉक के बारे में बताऊं जिसके बारे में कई मित्रों ने पूछा है कि अब इसमें क्या करना चाहिए। GOKUL AGRO मेरा ओरिजिनल रिसर्च है, आप कहीं भी यूट्यूब वगैरह पर जाकर देखिएगा। मैंने 18 नवंबर को इसको आप लोगों को 18 नवंबर 20 को आप लोगों को रिकमेंड किया था तेरह रुपये के प्राइस पे, थर्टीन रुपीज़। और उसके बाद तेरह रुपये से चलते हुए ये साढ़े सत्ताईस को पहुंचा, शायद अट्ठाईस को भी, और लगभग 110% का रिटर्न इसने, इसने लगभग डेढ़ महीने में दिया आपको। अब इसमें कुछ लोगों ने शायद हायर लेवल पे कुछ परचेज किया है, जैसे मेरे एक मित्र ने, एक फॉलोअर हैं, उन्होंने लिखा है कि उन्होंने साढ़े सत्रह रुपये पर इसको खरीदा है। जिस दिन उन्होंने कमेंट डाला था उस दिन साढ़े बाईस रुपये पर ये ट्रेड कर रहा था, तो फिर भी कुल मिलाकर उनको लगभग बीस पच्चीस परसेंट का फ़ायदा यहाँ पर था। तो अगर वो चाहते तो यहाँ पर बेचकर भी पच्चीस परसेंट का फ़ायदा निकाल सकते थे। देखिए, अगर मैं कभी कहूँ कि पचास साठ परसेंट का इसमें फ़ायदा हो सकता है, अस्सी परसेंट का हो सकता है, तो ज़रूरी नहीं कि बिल्कुल आप अस्सी परसेंट तक वेट करें। अगर मान लीजिए इस लेवल से मैंने कहा है इस लेवल तक जाना है, तो ज़रूरी नहीं कि बिल्कुल आप यहीं खरीदेंगे और बिल्कुल यहीं पर बेच देंगे। जाहिर है कुछ लोग थोड़ा ऊपर खरीदेंगे और कुछ थोड़ा नीचे बेच देंगे। मेरे नज़र में अगर आप SWING TRADE करते हैं और उसमें पच्चीस तीस परसेंट का भी फ़ायदा अगर आपको मिलता है तो निकल जाना चाहिए। देखिए, सबसे पहले इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि आप ट्रेड कौन सा कर रहे हैं। आप SWING TRADE कर रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। You should be very clear in your mind. अगर आप क्लियर नहीं होंगे तो क्या होगा, आप कंफ्यूजन में रहेंगे कि मैं अब क्या करूं। तो जहां तक मेरा सवाल है, मैं यूजुअली जब भी SWING TRADE करता हूं तो बीस से पच्चीस परसेंट का फ़ायदा मिलने पर मैक्सिमम मैं निकल जाया करता हूं, क्योंकि मार्केट का कुछ ठीक नहीं, जब तक वो पच्चीस परसेंट का मुझे फ़ायदा दे, हो सकता है मार्केट गिर जाए और फिर मेरा फ़ायदा जो है वो ज़ाया हो जाए। तो आप सभी मित्रों से यही कहना चाहूँगा कि GOKUL AGRO ने पिछले बार अचानक से बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट पोस्ट किया था और इसमें जो तेज़ी अपेक्षित थी वो हो ही गई। मैंने इकतीस रुपये का टारगेट आप लोगों को बाद में जब इसने साढ़े सत्ताईस के आसपास ये गया था तो मैंने कहा था कि सिक्स मंथ के होराइजन पर आप इसमें थर्टी वन रुपीज़ का टारगेट लेके चल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक है और काफ़ी दिनों से अंडर परफॉर्म कर रहा था और इसमें अचानक से बेहतरीन मोमेंटम आया है। बहुत संक्षेप में GOKUL AGRO के बारे में इतना बता दूं। देखिए, GOKUL AGRO रिसोर्सेज एक काफ़ी छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी है, जिसका मार्केट कैप दो सौ छियासठ करोड़ रुपए दिख रहा है, टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स करोड़। और जबकि इसका सेल्स देखेंगे कितना भयंकर है, ये अभी सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में जो इसका सेल्स है अट्ठारह सौ बिरासी करोड़, 1882 करोड़। तो आप समझ सकते हैं कि दो सौ छियासठ करोड़ के माइक्रो कैप वाली कंपनी कितना रेवेन्यू जनरेट कर रही है, अठारह करोड़। और इसमें प्रॉफिट भी भयंकर इस बार हुआ था। इसका जो इंटरेस्ट पेमेंट था पहले वो लगातार अभी घटा है और मुझे लगता है कि इसमें एक टर्न अराउंड स्टोरी है। अगर ये स्टोरी बनती है तो यहाँ से एक बहुत बड़ा MULTIBAGGER भी ये बन सकता है। मैं आपको सिंपली stocks पर इसका कुछ fundamentals दिखाता हूँ। देखिए रिवार्ड्स क्या हैं। सबसे पहले क्या करती है GOKUL AGRO resources limited manufactures and trades in edible and non edible oils. खाने वाले तेल में और जो नहीं खाने वाले तेल हैं उन दोनों तरह के तेलों में काम करती है। Meals and other agro products in India. और इंडिया में ही नहीं, यूनाइटेड स्टेट में है, साउथ कोरिया में है, यूरोपियन यूनियन में है, चाइना में है, सिंगापुर में है, इंडोनेशिया में है, मलेशिया में, रशिया में, वियतनाम में, और इसके और भी डिटेल्स दिए हुए हैं। Company offers soybean oil, cotton seed oil, palm oil, sunflower oil, groundnut oil, vanaspati etcetera and other industrial products such as castor oil में भी ये डील करती है of various grades and its derivatives. It also provides castor seed and soybean meals, hulled natural and black sesame seeds. जितने तरह के ऑयल बनाने वाले सीड्स हैं ऑलमोस्ट मैं सारे ही यहाँ देख पा रहा हूँ। Fenugreek, cumin, ajwain seeds and wheat, rice, barley, maize and chickpeas. Company offers its products under the Vita Life, Zaika, Mahak, Pride, Richfield, Puff Pride and Bisco Pride brand names. Gokul Agro Resources Limited was incorporated in 2014 and is based in Ahmedabad, India. तो ये सारा इंफॉर्मेशन जो है ये सिंपली वॉल स्ट्रीट पर है। इस साइट का नाम जो है हमारे प्रिय मित्र और फॉलोअर श्री जयंती लाल गोसर जी ने सुझाया है और इस पर काफ़ी बेहतरीन जानकारी भी उपलब्ध है, आप देख पा रहे हैं। देखिए इसमें रिवार्ड क्या है, ये काफ़ी बेहतरीन साइट है। Trading at 97% below our estimate of its fair value, मतलब जो इसका फेयर वैल्यू होना चाहिए उसके संतानवे परसेंट कम पे आपको मिल रहा है। मतलब अगर यहाँ से ये बढ़ा अपने फेयर वैल्यू की तरफ तो आपको 100 टाइम्स MULTIBAGGER ऑलमोस्ट बन के दिखा सकता है। अगर इसमें बहुत थोड़ा इन्वेस्ट करके छोड़ें तो हो सकता है आने वाले समय में, अगर जैसा कि टर्न अराउंड स्टोरीज में दिख रही है कि इंटरेस्ट का जो पेमेंट है वो भी लगातार कम हो रहा है और प्रॉफिट्स और अर्निंग्स ये बढ़ रहे हैं, तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि आने वाले समय में एक बड़ा काम कर सकता है। तो अगर इसको लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग खरीदते हैं तो फिर तो सोचने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, चिंता ही नहीं है। और अगर शॉर्ट टर्म के लिए ख़रीदा है तो मैंने हमेशा कहा है कि आधा पैसा अभी लगाइए, आधा कम होने पर लगा दीजिए। तो मान लीजिए आपने थोड़ा ऊपर लेवल पे ख़रीद लिया है और अभी मार्केट डाउन है और अभी ये डाउन ट्रेंड में है GOKUL AGRO, तो ठीक है इसको गिरने दीजिए, थोड़ा और गिर जाए तो पंद्रह सोलह के पास इसको एवरेज कर लीजिए। आपका जो परचेजिंग प्राइस हो जाएगा वो लगभग बीस इक्कीस के आसपास आ जाएगा। और फिर वहाँ से थर्टी वन रुपीज़ तक का अगर हम अपसाइड देखें तो लगभग फिफ्टी परसेंट बनता है। Let us just wait for this result to come. अभी क्यू थ्री का रिजल्ट आने वाला है, अगर वो रिजल्ट बेहतरीन होता है तो मुझे लगता है GOKUL AGRO में कोई परेशानी की बात नहीं है। तो अभी होल्ड करें और मार्केट गिरता है तो वहाँ एवरेज करें। हाँ, अगर इसका रिजल्ट ख़राब हो जाता है तो फिर मैं इससे एग्जिट का रिकमेंडेशन दूंगा। जो शॉर्ट टर्म में है, जो लॉन्ग टर्म में है और थोड़ा पैसा लगा के छोड़ना चाहते हैं कि कहीं MULTIBAGGER बन गया तो उसको रहने दीजिए। इसमें बहुत ज़्यादा पैसा मत लगाइएगा क्योंकि इसके और fundamentals बहुत अच्छे नहीं है। इसमें रिस्क एनालिसिस में जाएंगे आप तो interest payment are not well covered by earnings, ये सब थोड़ा पहले का है मुझे लगता है, और अभी कोई स्टेबिलिटी अभी भी कंपनी में नहीं है। High volatile share price over past three month, profit margins are lower than last year, does not have a meaningful market cap. तो ये कुछ रिस्क फैक्टर्स भी इसमें दिए हुए हैं <clears throat> और रिस्क फैक्टर्स किस कंपनी में नहीं होते। अगर ये आपको हंड्रेड, अगर आपको ये हज़ार रुपये का ये शेयर मिल रहा होता और ये रिस्क फैक्टर होते तो हम इसको दरकिनार कर सकते थे, लेकिन आपको मिल कितने पर रहा है? दो हज़ार, लगभग अठारह सौ, उन्नीस सौ करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करने वाली कंपनी आपको कितने में मिल रही है? दो सौ, दो सौ छियासठ करोड़ के मार्केट कैप में। तो इस बात का भी ख्याल रखिए, रिस्क फैक्टर तो है ही इसमें, लेकिन रिस्क टू रिवार्ड रेशियो कितना बड़ा है ये देखिए, 97% बिलो अपने एस्टिमेटेड फेयर वैल्यू से आपको मिल रहा है। मतलब यहाँ से संतानवे गुना लगभग या सौ गुना तक ये बढ़ सकता है। मलेशिया वगैरह से जो पाम ऑयल का जो इंपोर्ट हो रहा था इंडिया में वो सब भी बंद हो गया है, उस पर बैन है। तो ऐसे स्थिति में ये कंपनी चूंकि इसमें डील करती है तो इस कंपनी को इसमें काफ़ी फ़ायदा होने की उम्मीद है। और इसी के मद्देनज़र मैं जो देख पा रहा हूँ कि इसमें एक अच्छा रिजल्ट क्यू थ्री में फिर से अपेक्षित है, फिर से एक्सपेक्टेड है। देखिए हाल में बहुत चल चुका है, तो एक कहावत है ना कि बच्चे की जान लोगे क्या, तो हाल में बहुत चल चुका है। 110% इसने हार्डली डेढ़ महीने में आपको दिया है, तो कम से कम इसको भी थोड़ा विश्राम दीजिए, इसको भी थोड़ा सा कंसोलिडेट करने का मौका दीजिए। अगर ये अभी बहुत अच्छा रिजल्ट पोस्ट करता है तो मुझे लगता है, देखिए इस समय अभी साढ़े इक्कीस पर ये ट्रेड कर रहा है, तो ओवर वैल्यूड मार्केट में हमेशा एक कॉशन दिया आप लोगों को कि ज़्यादा पैसा मत लगाइए, फिफ्टी परसेंट पैसा लगाइए, फिफ्टी परसेंट को बचा के रखिए ताकि लोअर लेवल्स पर उसको फर्दर एक्यूमुलेट किया जा सके। जो लोग फायदे में हैं मैं उनको कहूँगा वो एग्जिट कर जाएं। जो लोग ऊपरी लेवल पर फंस गए हैं उनको लगता है लॉस हो जाएगा तो थोड़ा सा वेट करें, पंद्रह से लेकर सत्रह रुपये के आसपास कहीं भी मिले इसको एक्यूमुलेट कर लीजिए। जो क्यू थ्री का रिजल्ट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अच्छा होना चाहिए। देखिए मैं भविष्यवक्ता तो नहीं हूँ, लेकिन जो मेरी मार्केट की समझ है, जितना मैं समझ पा रहा हूँ और जिस तरह से क्यू क्यू थ्री का रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस स्टॉक में, उस लिहाज से अभी भी इसमें एक बढ़िया मोमेंटम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। मान लीजिए कुछ लोग हायर लेवल पर फंसे, पंद्रह सोलह के आसपास, सत्रह के आसपास वो एवरेज करते हैं, तो फाइनली एवरेज प्राइस उनका बीस इक्कीस होगा। यहाँ से अगर ऊपर जाएगा ये और सपोज सिक्स मंथ के होराइजन में थर्टी वन तक ये जाता है, प्रॉफिट परसेंट बनता है वो यहाँ से फिफ्टी परसेंट के आसपास मुझे दिखता है।
मगर बात यह है कि आप सिक्स मंथ इसको होल्ड करने के लिए तैयार हों। जो लोग कम पैसा लगाकर लंबे समय के लिए इसमें बने रहना चाहते हैं उनके लिए तो कोई परेशानी है ही नहीं, क्योंकि कैपिटल का बहुत छोटा पार्ट इसमें लगाया है और इसके MULTIBAGGER बनने की जो संभावना है, रिस्क टू रिवार्ड रेशियो है, उस हिसाब से तो ये बहुत ही बेहतर है। लॉन्ग टर्म investors को कुछ कुछ भी इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है और पैसा बहुत मत लगाएं, थोड़ा लगाएं। अगर रिजल्ट बेहतर नहीं होता है तो इसको एग्जिट कर जाइए। अगर रिजल्ट पॉजिटिव होता है और ठीक ठाक होता है तो फिर इसमें लोअर लेवल्स पर एक्यूमुलेट कर लीजिए, बेहतरीन लाभ देगा और 50% तक का लाभ आपको छः महीने में मिलेगा। अब मैं दूसरे स्टॉक की बात कर लेता हूँ। देखिए एक और स्टॉक की बात आपसे हुई थी। देखिए NEWGEN सॉफ्टवेयर मैंने आप लोगों को लगभग 260 के आसपास रिकमेंड किया था। तो जिन लोगों ने ये लिया होगा अभी हाल में ही ये 330 के आसपास टच करके आया है और इसमें जो आपका गेन परसेंटेज बना है 20% आप लोगों को मिल चुका है, मगर अभी वहाँ से गिरकर ये लगभग 290 के आसपास आ गया है। और जो हम इसका इस बार भी बहुत अच्छा रिजल्ट इसने पोस्ट किया क्यू थ्री में, तो जो इसका नेक्स्ट लेवल मैं देखता हूँ वो देखता हूँ, जो नेक्स्ट लेवल मैं इसका देखता हूँ वो 375 है। तो यहाँ से एक बेहतरीन यहाँ से एक बेहतरीन रैली आपको देखने को मिल सकती है और इसमें जो आपका गेन परसेंटेज बनता है लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट का बनता है, थर्टी परसेंट के आसपास इसमें गेन परसेंटेज बनता है। इसको आप होल्ड कर सकते हैं, जिन लोगों ने खरीदा हो इसको होल्ड कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने OFSS भी आप लोगों को रिकमेंड किया था और जो इसमें टारगेट मैंने दिया था वो 4600 के आसपास दिया था। जब मैंने आप लोगों को 3000 पर बताया था उसके बाद ये लगभग 3500 पर जा चुका था, तो लगभग पंद्रह सौ पंद्रह परसेंट का रिटर्न तो इसने ऑलरेडी दे दिया है आप लोगों को। और ये जो गेन मिला है आपको वो सिर्फ और सिर्फ पाँच से सात ट्रेडिंग सेशंस के अंदर अंदर फिफ्टीन परसेंट का गेन इसने दिया है। अब वहाँ से गिरकर अभी थर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास से ट्रेड कर रहा है और यहाँ से अगर फोर्टी सिक्स हंड्रेड को देखें लेवल को, तो मुझे लगता है कि इसमें जो एक्सपेक्टेड रिटर्न आपका बनेगा वो कम से कम तीस पैंतीस परसेंट के आसपास का रिटर्न इसमें बनेगा। तो इसको होल्ड करें, NEWGEN सॉफ्टवेयर को होल्ड करें, OFSS को होल्ड करें। जिन तीन अंडर वैल्यूड IT stocks की मैंने चर्चा की थी उसमें एक NEWGEN था, OFSS था और तीसरा एक और भी आ, मैंने बात की थी आप लोगों से SAKSOFT की। SAKSOFT को मैंने लगभग 370 के आसपास आप लोगों को रिकमेंड किया था और वहाँ से लगभग 410 का लेवल टच करके आया, तो लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास रिटर्न इसने आपको ऑलरेडी दिया हुआ है। लेकिन अभी जो मैं देख रहा हूँ 410 से गिरते गिरते अभी ये लगभग 335 पे आ गया है। और देखिए रिजल्ट का मौसम है, रिजल्ट के मौसम में जो वोलेटाइलिटी है stocks में वो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जिस हिसाब से ये गिरा है उस हिसाब से मुझे लगता है कि कोई इनसाइडर इंफॉर्मेशन है और बड़े-बड़े investors के पास, जिसकी वजह से वो अपना माल बेच रहे हैं। तो मेरा ये गट फीलिंग है, हो सकता है मैं बिल्कुल गलत हूँ, लेकिन मेरा ये गट फीलिंग है कि इस स्टॉक में आ, कोई बहुत बढ़िया रिजल्ट नहीं आने वाला है। इसीलिए जिन लोगों ने इसमें अपना पोजीशन बनाया हुआ है आ, उनसे मेरा ये रिकमेंडेशन है कि या तो इस स्टॉक को एग्ज़िट कर जाएं या फिर इस पर एक्यूमुलेट करें और फिर बहुत लंबे समय, कम से कम छः महीने तक के लिए होल्ड करने की फिर मैं राय दूंगा। तो आप जैसा उचित समझे करें, लेकिन मुझे जो लगता है कि जो SWING TRADE करने वाले लोग हैं उनके लिए अभी एग्जिट करना ज़्यादा बेहतर है। मैंने इसमें एग्जिट कर दिया, ये मेरा डिस्क्लेमर है। अब एक MUTHOOT FINANCE मैंने आप लोगों को बताया था। MUTHOOT FINANCE को 1200 के आसपास आप लोगों को मैंने बोला है और कई बार इस पर चर्चा की है। तो अभी ये गिरकर लगभग 1169 के आसपास मैंने इसको लास्ट देखा है। इसके fundamentals इतने बेहतरीन हैं, मतलब वन मंथ टू थ्री मंथ के टाइम फ्रेम में जो मैं इसका जो लेवल देख पाता हूँ वो कम से कम फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है। तो 1169 पर आपको मिल रहा है। यहाँ से अगर आप गेन परसेंटेज देखेंगे 25% का गेन मिलता हुआ दिखाई देगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये फोर्टी फोर्टीन हंड्रेड ही जाएगा, लेकिन ये one month to three month का के टाइम फ्रेम के लिए बोल रहा हूँ मैं। तो MUTHOOT FINANCE को आप लोग डेफिनेटली अपने रडार पर रखिए, जिन लोगों ने लिया है उसको होल्ड करिए। ये अपने उन सारे व्यूअर्स के लिए मैं बता रहा हूँ जिन्होंने प्रश्न पूछ के कभी ना कभी मुझसे पूछा है कि अब इसमें क्या करें। उसके बाद एक और सज्जन ने पूछा है UCO BANK के बारे में, UCO BANK और आईओबी के बारे में। देखिए UCO BANK का रिजल्ट आज ही आ गया है और ये वेरी पॉजिटिव है। पहले से भी मैंने बोल रखा है। UCO BANK मैंने आप लोगों को नवंबर के एंड में या दिसंबर के शुरुआत में इसको मैंने आप लोगों को रिकमेंड किया था। वहाँ से करीब करीब दो महीना हो गया, मैंने तीन महीने का टारगेट दिया था। मुझे लगता है आज ये तेरह रुपये पाँच पैसे पर, थर्टीन रुपीज़ फाइव पैसे पर ये ट्रेड कर रहा था और जो इसका टारगेट मैंने दिया हुआ है वो एटीन रुपीज़ के आसपास है। यहाँ से जो अपसाइड बनता है लगभग फोर्टी परसेंट के आसपास का अपसाइड बनता है। तो एटीन ना भी जाए, अगर आप इसको खरीदें और मान लीजिए आपको इसमें बीस से पच्चीस परसेंट का अपसाइड मिल जाता है, तो मेरा ये रिकमेंडेशन है आप लोगों से कि इसको आप एग्जिट कर जाइएगा। इंडियन ओवरसीज़ बैंक का रिज़ल्ट मेरे ख्याल से अभी नहीं आया है, जैसे ही आएगा मैं आप लोगों को अपडेट करूंगा। लेकिन UCO BANK में बिल्कुल होल्ड करिए और इसमें एक बेहतरीन रिजल्ट मैं देख रहा हूं, क्योंकि पिछले क्वार्टर में भी वेरी पॉजिटिव था और इस बार भी वेरी पॉजिटिव है, तो ये काफ़ी बेहतरीन इससे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। ये एक ऐसा स्टॉक है जिसने मुझे थोड़ा हैरत में डाला और इस स्टॉक को मैंने आप लोगों से पहले भी चर्चा की है और तीन चार बार आप लोगों को रिकमेंड किया है और एक से तीन महीने का टाइम फ्रेम मैंने दिया था दिसंबर के शुरुआत में, तो अभी दो महीने बीत चुके हैं, तीसरा महीना चालू होने वाला है। अभी देखिए इसको मैंने लगभग आपको 450 के आसपास रिकमेंड किया था, अभी करीब करीब ये चार सौ सैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। देखिए इसको रिकमेंड करने के पीछे यही रीज़न था, इसका रिजल्ट बहुत शानदार था, वेरी पॉजिटिव रिजल्ट बीएसई पर आप देख सकते थे। अभी आज ही इसका रिजल्ट आया है और अगेन आज ये 18 इसका न्यूमेरिकल रैंकिंग है। वेरी पॉजिटिव 20 के ऊपर होता है, आप लोगों को पता है।
मोर देन ट्वेंटी को वेरी पॉजिटिव बोलते हैं और एटीन जो है वो पॉजिटिव रह गया है, मतलब बहुत बेहतरीन नहीं है पर पर बेहतरीन है। तो इस बार भी इसने कोई बुरा रिजल्ट पोस्ट नहीं किया है, बेहतरीन रिजल्ट पोस्ट किया है। पिछली बार बहुत बेहतरीन था, इस बार बेहतरीन रह गया है। अगर दो और प्लस टू और होता तो ये वेरी पॉजिटिव ही होता, तो काफ़ी उसके करीब ही है। तो ISEC में जो लोग बने हुए हैं वो बने रहें और मेरा पूरा विश्वास है कि एक महीने से तीन महीने के टर्म में अगर देखें तो ISEC जो है 437 के लेवल से ये लगभग कम से कम 550 तक ज़्यादा आपको दिखाई देगा और इसमें जो आपका गेन परसेंटेज बनता है वो लगभग 25 से 30 परसेंट का बनता है। कम से कम 550 बोल रहा हूँ, वैसे ये कंजर्वेटिव टारगेट है मेरा, 600 भी जा सकता है। एक और स्टॉक की बात मैं आप लोगों से कर लेना चाहूँगा, IOLCP। IOLCP को मैंने 715 के आसपास आप लोगों को बताया था और वहाँ से चलते हुए करीब 800 से ऊपर ये गया, 800 को इसने टच किया और फिर नीचे आ गया। IOLCP इस समय और नीचे चला गया है, 685 के आसपास चला गया है। लेकिन IOLCP इतना भयंकर स्टॉक है, आप मेरा इसका इन डेप्थ एनालिसिस देखिएगा। देखिए जितने भी stocks मैंने बताया सबके इन डेप्थ एनालिसिस मैंने बताए हुए हैं और सारे in depth analysis thread bear करके आपको सारा इन्फॉर्मेशन देते हैं। इसीलिए मैं इन डेप्थ एनालिसिस लाता हूं और आप लोगों से ये बार बार सजेस्ट करता हूं आप लोगों को कि उसको पूरा देखिएगा, उससे आपको उस स्टॉक की पूरी इन डेप्थ जानकारी होगी, पूरी डिटेल में जानकारी मिलेगी और आप एक अपना भी एक ओपिनियन बना पाएंगे कि ये स्टॉक अच्छा है बुरा है, उस पर थोड़ा स्टडी कर पाएंगे और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी बात करिए, तभी जाकर आप किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाइए। सिर्फ मेरा video देखकर या मेरे कहने से आप कोई स्टॉक खरीद मत लीजिए और जो भी खरीदिए, मैं हमेशा बोलता हूँ ज़्यादा पैसा लगाकर मत खरीदिए, मार्केट ओवर वैल्यूड है, कभी गिरेगा तो आपको परेशान करेगा। IOLCP 685 पर चल रहा है, कहीं ये 600 से लेकर 650 के बीच मिले, इसको एक्यूमुलेट करिए। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार स्टॉक है। जैसे दीपक नाइट्राइट का धूम अभी चला हुआ है ना, IOLCP इसी तरह का धूम अभी कुछ दिन पहले इसका चला हुआ था और फिर से चलेगा। जब कोई स्टॉक बहुत चल जाता है तो उसके बाद थोड़ा सा वो कंसोलिडेट करता है रेंज में, तो IOLCP भी अभी कंसोलिडेट कर रहा है। जो लोग लॉन्ग टर्म में इससे गेन उठाना चाहते हैं, बिल्कुल दीपक नाइट्राइट की तरह विस्फोटक स्टॉक है और वैसा ही विस्फोटक गेन आपको देने वाला है। इसका इन डेप्थ एनालिसिस देखिएगा, उसमें आपको पता चलेगा कि क्यों ये इतना भयंकर स्टॉक है। तो आज आप लोगों से सारे stocks की चर्चा मैंने कर ली है और ISEC की बात, जहाँ तक ISEC की बात है, उसने मुझे थोड़ा सा सरप्राइज इसलिए किया था क्योंकि ISEC जो है बहुत बेहतरीन रिजल्ट के बावजूद बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, लेकिन अभी इसमें काफ़ी बेहतरीन मोमेंटम आने की उम्मीद मैं रख देखता हूँ। इसीलिए ISEC को भी आप लोग होल्ड करिए। अगर video अच्छा लगा हो तो लाइक करिए। बड़ी मेहनत से तमाम सोर्सेज से डाटा कलेक्ट करके, रिसर्च करके आप लोगों के लिए stocks लाता हूँ जो इतना ज़बरदस्त परफॉर्म करते हैं। तो आप लोगों से बस इतनी सी अपेक्षा है, इतनी विनती कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। देखिए आपका, अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपका कुछ नुकसान नहीं होगा, लेकिन इससे मेरा मनोबल बहुत बढ़ेगा। इसलिए मेरी प्रार्थना है कि आप इस मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे इस परिवार का हिस्सा बनिए और शेयर करिए इसको मित्रजनों, परिवारजनों के साथ, ताकि वो भी इससे लाभान्वित हो सके। मिलता हूँ इसी तरह के एक ज़बरदस्त वीडियो में कल फिर से आप लोगों से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।